नमस्कार, सभी का स्वागत है हमारे आज के इस प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ कविता सिंह और साथ ही Landmark Immigration से हमारे आज के study visa expert mister Jasmeet Bhatia. दोस्तों, जब भी अक्सर हम बात करते हैं study visa की तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यही सवाल आता है, यही क्वेश्चन आता है कि वाकई में अगर मैंने कनाडा पढ़ने जाना तो उसका जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा होगा। मेरे को 20-25 लाख जब मेरे पास हो, होंगे तभी शायद मैं पढ़ने के लिए बाहर जो अपना ड्रीम डेस्टिनेशन है वहाँ पहुँच सकता हूँ। क्या वाकई में ये बात सच है कि वाकई में बाहर की पढ़ाई करना हमारे लिए आसान नहीं है? तो ये सभी बातें डिस्कस करेंगे हमारे आज के इस प्रोग्राम में और हमारा साथ देंगे हमारे आज के study visa एक्सपर्ट और कंपनी के managing director mister Jasmeet Bhatia. Sir नमस्कार, welcome to this show.
Hello.
So Jasmeet sir, अक्सर हम देखते हैं कि जैसे कई कंसल्टेंट हैं वो अलग-अलग तरह के पैकेजेस में हमें भेजते हैं कि आप इतने लाख का पैकेज लो तो आप कनाडा पढ़ाई के लिए जा सकते हैं। तो क्या वाकई में पढ़ाई करने के लिए जाना कनाडा में मुश्किल काम है?
सी, पहले मैं सबको ये क्लियर करना चाहूँगा कि पैकेज सिस्टम में हमको अप्लाई नहीं करना चाहिए। सो, जो कंसल्टेंट कहता है कि आफ्टर वीज़ा सारे पैसे, सो आई डोंट नो कि वीज़ा सक्सेस रेट उसमें कितना होगा, क्योंकि कनाडा study visa में सारे पैसे वीज़ा के पहले ही जाते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि ट्यूशन फीस वो भी पहले जाती है, अगर जीआईसी अमाउंट की बात करें वो भी पहले जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये पहली कंडीशन है study visa की कि जो फीस हमने पहले भरनी है कॉलेज की, जो जीआईसी अमाउंट के दस हज़ार दो सौ डॉलर हैं वो भी हमने पहले पे करने हैं, और मेडिकल हमने पहले कराना है, तब भी हमारी फाइल ऑनलाइन लॉज होती है।
जी जी।
इसके बिना अगर हम फाइल हमारी ऑनलाइन लॉज करते हैं तो रिफ्यूज़ल के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सो बट अफोर्डेबल ऑप्शंस आज हम डिस्कस करेंगे कि कनाडा में अफोर्डेबल ऑप्शंस कहाँ कहाँ हैं, कहाँ कम फीस दे के स्टूडेंट जा सकता है।
हम्म।
तो सबसे बड़ी बात मैं स्टूडेंट के साथ शेयर करने वाला हूँ, due to corona virus one of the college has done fees as rupees two lakh rupees only.
hmm. Great.
सिर्फ दो लाख रुपए फीस साल की रख दी है कॉलेज ने, सिर्फ मतलब पूरे साल की फीस दो लाख रुपए।
हम्म हम्म।
सो सो ये सबसे बड़ी बात जो आज मैं डिस्कस करना चाहता था इस शो के दौरान।
हम्म।
एंड I am, हम ये शो हिंदी में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे जो फॉलोअर्स हैं, जो हमारे, जो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब किया हुआ है यूट्यूब पे, फेसबुक पे, तो काफ़ी लोग ऐसे हैं जो पंजाबी नहीं समझते।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो ये शो हमारा हिंदी में करने का यही पर्पज़ है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकें, क्योंकि Landmark Immigration के ऑफिसेज ऑल ओवर इंडिया हैं, फॉलोअर्स ऑल ओवर इंडिया हैं, क्लाइंट्स भी ऑल ओवर इंडिया से आते हैं।
जी। हम्म। जी।
That is why we are doing this show in Hindi and English.
hmm.
So fees is only 2 lakh rupees per year if you
hmm. And this is the biggest news I think so for the students. जो हम्म।
so 2 lakh रुपए फीस में आप साल की 2 लाख रुपए फीस दे के कनाडा जा सकते हैं।
जी।
बट ये चीज़ सिर्फ 15 से 20 दिन ही अगले रहेगी। अगर सब कुछ नॉर्मल हो जाता है तो कॉलेज की फ़ीस दोबारा से बढ़ जाएगी।
हम्म। जी, तो फिर जिसमें सर ये 2 लाख की जो फीस है कनाडा में उसे पे करके क्या हर कोई स्टूडेंट जो है वो अप्लाई कर सकता है?
बिल्कुल, सी पहले बात तो यह जाती है कि इसमें होता है कि 2 लाख फीस है तो शायद सिर्फ वीक स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकता है।
हम्म। ठीक है।
नहीं, ओवरऑल 6 बैंड वाला स्टूडेंट अप्लाई करेगा, उसकी file non S T S category में लगेगी, और अगर 6 ईच वाला बैंड, 7 बैंड्स वाला स्टूडेंट अप्लाई करेगा तो उसकी फाइल एस टी एस कैटेगरी में लगेगी।
हम्म। हम्म।
सो, सबसे बड़ी बात है कि ये कोई छोटे शहर में नहीं है, क्योंकि जब हम बात करते हैं कि कम फीस है तो छोटे शहर में है कॉलेज या कोई बहुत दूर है जहाँ पॉपुलेशन नहीं है, तो डाउनटाउन टोरंटो में है ये कॉलेज।
हम्म, कहीं दूर हमें क्या हम्म, हम्म। नहीं है। हम्म, हम्म। ग्रेट। हम्म, हम्म।
डाउनटाउन टोरंटो में, जैसे कि आपको पता होगा कि टोरंटो सबसे पॉपुलर सिटी है कनाडा का और सबसे ज़्यादा पॉपुलस सिटी है, मतलब कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन भी टोरंटो में ही है, बिगेस्ट सिटी ऑफ कनाडा है। और हर स्टूडेंट सोचता है कि मैं टोरंटो, ब्रैम्पटन, मिसीसागा जो ट्राई सिटी है, जीटीए एरिया बोला जाता है इसे, ग्रेटर टोरंटो एरिया।
हम्म। हम्म।
सो इसे, इस एरिया में स्टूडेंट्स ज़्यादा जाना मनपसंद करते हैं। तो टोरंटो शहर में है ये कॉलेज और इसकी फ़ीस है सिर्फ 2 लाख रुपए।
हम्म, ग्रेट। अच्छा, ये जो कॉलेज है वो सरकारी रहेगा हमारे लिए या प्राइवेट कॉलेज है? क्योंकि हमने देखा कि लैंडमार्क ने हमेशा हमें सरकारी के लिए ही तवज्जो जो आप लोग आगे करते आए हैं।
सी बिल्कुल हम हमेशा सरकारी कॉलेज ही प्रमोट करते हैं, बट ये जो कॉलेज है बिकॉज इन्होंने इतनी कम फीस कर दी है, it's a private college.
हम्म, ठीक है।
So it's a private college, downtown Toronto में है, 2 लाख रुपए साल की फीस है, 2 साल के डिप्लोमा की फीस 4 लाख रुपए है, but there are options to get post graduate work permit. So options हैं ऐसी जिसमें student post graduate work permit कर सकता है।
हम्म, हम्म। जी, सो, अ, टोरंटो डाउनटाउन में ये कॉलेज जो आपने बताया अभी जिसमें 2 लाख में हम अपनी पढ़ाई पूरी कर सकते हैं, कोई कॉलेज का नाम आप मेंशन करेंगे?
बिल्कुल, Toronto school of management college का नाम है टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट।
hmm,
बहुत ही अच्छा कैंपस है। I have visited personally, इनका कैंपस को मैंने पर्सनली विजिट किया।
जी, जी।
आपको पता ही होगा कि मैं कोई ऐसा प्रोडक्ट कभी भी प्रमोट नहीं करता हूँ जब तक मैं खुद श्योर नहीं हो जाऊँ।
हम्म। जी, जिसके बारे में हम्म, पर्सनली एग्जैक्टली जी।
सो मैंने पर्सनली विजिट किया है कैंपस डाउनटाउन टोरंटो पे, कॉलेज स्ट्रीट पे।
हम्म,
जो मेन कॉलेज स्ट्रीट है रायरसन यूनिवर्सिटी के साथ, उसके ऊपर है ये कॉलेज।
हम्म
बहुत अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड हो रहा है स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स को बहुत ही अच्छे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हो रही हैं। पूरा इंटरनेशनल डिपार्टमेंट है जो स्टूडेंट्स की टेक केयर करने के लिए है।
जी।
और स्कूल बिल्कुल जो कॉलेज है वो टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के नाम से जाना जाता है। सो दो Lakh रुपए जो फीस है, नॉर्मली इसकी फ़ीस भी साल की पाँच से साढ़े पाँच Lakh रुपए है, but due to Covid nineteen situation इन्होंने अपनी फ़ीस कम की है to attract more student and to get give them this offer.
हम्म। उसके लिए हम्म हम्म। ji. hmm.
I think बहुत बड़ी ऑफर दी जा रही है कॉलेज की तरफ से, और दो साल का डिप्लोमा अगर हम चार Lakh रुपए में करते हैं तो बहुत बड़ा ये जो फ़ायदा हो रहा है इसमें स्टूडेंट का।
hmm. स्पेशली हम्म। जी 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 जी। तो दो साल की पढ़ाई के बाद क्या वर्क परमिट जो है वो हमें मिलेगा? क्योंकि मोस्टली यही हमारा सवाल।
सी नॉर्मली स्टूडेंट क्या करता है, देखो मैं दो तीन यूनिवर्सिटीज़ के नाम लूँगा जहाँ स्टूडेंट जाते हैं।
हम्म
यॉर्कविल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट जाता है, यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट में स्टूडेंट जाता है, और क्या कहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट जाता है।
हम्म हम्म ठीक है।
तो जो यूनिवर्सिटी की फ़ीस रहती है चार साल की बैचलर की, that is close to seventy five to eighty thousand, पचहत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार डॉलर यूनिवर्सिटी की फ़ीस रहती है जब हम एक बैचलर डिग्री करते हैं। बहुत फेमस टोरंटो एरिया में यॉर्कविल यूनिवर्सिटी है जहां बच्चा जाना पसंद करता है। तो टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट का टाई अप है यॉर्कविल यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट से। सो, अगर आप चार साल की बैचलर करते हैं तो क्रेडिट ट्रांसफ़र दो साल की फ़ीस आपने सिर्फ चार Lakh रुपए दी और अगले दो साल की फ़ीस आप यूनिवर्सिटी को देते हैं, पूरा क्रेडिट ट्रांसफ़र मिलता है आपको।
हम्म।
चाहे यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट वैंकूवर में जाना चाहते हैं या फिर टोरंटो में ही रह के यॉर्कविल यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हैं, तो दो साल की जो पढ़ाई है वो first and second year of your bachelor degree हो जाता है और क्रेडिट ट्रांसफ़र लेके आप यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं।
हम्म। ठीक है।
तो मैंने बताया जो चार साल की फ़ीस है वो पचहत्तर से अस्सी हज़ार डॉलर रहती है। बट जब आप टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में पहले दो साल की फ़ीस सिर्फ चार Lakh रुपए देते हैं, you will be completing your bachelor between forty to forty five thousand.
जी।
So आप बैचलर डिग्री चालीस से पैंतालीस हज़ार डॉलर में कंप्लीट करेंगे, जो कि एक डिप्लोमा कॉस्ट है। आप चार साल कनाडा में रह रहे हैं, आप चार साल पार्ट टाइम वर्क करेंगे, आपको वर्क परमिट तीन साल का मिलेगा, आप बैचलर डिग्री होल्डर हो जाएंगे at a cost of a diploma.
हम्म।
So आप एक डिप्लोमा के कॉस्ट पे बैचलर डिग्री कर लेंगे।
हम्म हम्म। कंप्लीट कर रहे हैं जी।
सो, बहुत बड़ी क्या कहते हैं इंसेंटिव है स्टूडेंट को, बहुत बड़ा फ़ायदा है स्टूडेंट का अगर वो student Toronto school of management में पढ़ने जाते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, आपने बोला कि डिप्लोमास के लिए भी एडमिशन ले सकते हैं, तो कौन कौन से जो टाइप्स हैं डिप्लोमास के जिसमें एडमिशन मिलेगी?
बिल्कुल, डिप्लोमा इन बिजनेस मैनेजमेंट जो कि दो साल का डिप्लोमा है बिजनेस मैनेजमेंट का, जिसमें कोई भी स्टूडेंट पढ़ने जा सकता है, ना कि सिर्फ commerce student, Any student can take admission in diploma in business management, diploma in hospitality management, जिसके अंदर बहुत बहुत ही फेवरेट प्रोग्राम है स्टूडेंट्स का, बहुत सारे स्टूडेंट हॉस्पिटैलिटी में पढ़ना चाहते हैं, तो diploma in hospitality management.
हम्म जी। हम्म। जी जी।
Then ACCA accounting diploma, जो कि बहुत ही ज़्यादा, जिसको कहते हैं जिसका स्कोप बहुत ज़्यादा है कनाडा में, ACCA डिप्लोमा, और उस उसको करने के बाद आप MBA में भी एडमिशन ले सकते हैं।
हम्म हम्म।
सो अकाउंटिंग डिप्लोमा, ये तीन ऑप्शंस रहेंगी अगर आप टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में पढ़ने जाना चाहते हैं।
जी जी। अच्छा, कंडीशनल ऑफर लेटर के साथ भी एडमिशन ले सकते हैं स्टूडेंट्स, because there are some स्टूडेंट्स ना जिन्होंने अभी एग्जाम भी नहीं दिए होंगे।
बिल्कुल, अगर आपने बिल्कुल, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी अभी अपने प्लस टू के एग्ज़ाम्स नहीं दिए हैं।
हाँ जी, या आइल्ट्स भी।
बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका आईलेट्स पेंडिंग है।
हम्म। जी।
बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं अभी सोच रहे हैं कि हम डुओलिंगो दें कि ना दें।
ठीक है, ठीक है।
सो स्टूडेंट्स को मेरी ये एडवाइस है, कंडीशनल ऑफर लेटर आपको मिल सकती है अगर आपने इंग्लिश का टेस्ट बुक किया हुआ है। सो आप कंडीशनल ऑफर लेटर बिल्कुल ले सकते हैं टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट की, जिसकी फ़ीस सिर्फ दो लाख रुपया है और डुओलिंगो स्कोर 95 के साथ आपको एक्सेप्टेंस मिल रही है।
जी जी।
सो डुओलिंगो स्कोर 95 के साथ आप टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में एडमिशन ले सकते हैं।
हम्म हम्म जी।
So in my career of 13 years मैंने आज तक किसी भी प्राइवेट या किसी भी पब्लिक कॉलेज की फ़ीस दो लाख रुपए नहीं देखी है।
या हम्म इतनी कम। हम्म we never ever heard.
सो, अगर हम दो लाख की बात करें तो दो लाख फ़ीस इंडिया में भी कुछ कॉलेजेस की नहीं है।
हम्म जी, तो जिसमें सर इसमें जो वीजा का सक्सेस रेट है वो कैसे हमें पता चलेगा?
सो, पहले तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर कोई प्राइवेट कॉलेज है तो वो एसडीएस के अंदर नहीं आता।
हम्म जी।
सो, पहले तो ये समझने की बात है कि जो एसडीएस है वो कॉलेज की कैटेगरी नहीं है, वो एक कैटेगरी है आईलेट्स की और पूरी फीस देने की।
ठीक है। जी।
अगर आपके सिक्स ईच हैं और आपने पूरे साल की फ़ीस दे दी है जो कि सिर्फ दो लाख रुपया है और आपने जीआईसी अकाउंट के पैसे जमा कराए हुए हैं, तो आप एसडीएस कैटेगरी में टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में भी अपनी फ़ाइल अप्लाई कर सकते हैं। और सपोज़ आपके ओवरऑल छः बैंड हैं, यानी दो में साढ़े पाँच या एक में साढ़े पाँच हैं, तो आप फिर भी अपने पूरे साल की फीस देके जीआईसी पे करके नॉन एसडीएस कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी में अपनी फाइल लॉज कर सकते हैं।
हम्म हम्म
सो, पहली बात तो एसडीएस कॉलेज की स्ट्रीम नहीं होती, जो कि पहले होता था कि एसपीपी कॉलेजेस होते थे। अब जो एसडीएस स्ट्रीम है वो आईलेट्स और पूरे साल की फीस के ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म
सो एसडीएस सिक्स ईच के साथ कोई भी स्टूडेंट किसी भी कॉलेज जिसके पास डीएलआई नंबर है, डेसिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट का नंबर है, so that means that college is ready to accept international students.
जी।
और अगर आपके सिक्स ईच हैं तो वाले कॉलेज के अंदर, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, आप उसके अंदर एसडीएस कैटेगरी में Student visa अप्लाई कर सकते हैं। सो एसडीएस कैटेगरी में भी आप Student visa अप्लाई कर सकते हैं और नॉन एसडीएस कैटेगरी में भी आप Student visa अप्लाई कर सकते हैं टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट का। और जो वीज़ा सक्सेस रेट है, अगर मैं बात करूं तो वो डिपेंड करेगा आपकी प्रोफाइल पे कि आपकी प्रोफाइल कैसी है, आपने जो कोर्स लिया है वो बिल्कुल मैच करता है कि नहीं करता है, आप जो एसओपी बनाते हो, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, वो उसमें आपकी ओरिजिनलिटी कितनी, आपने खुद लिखी है या हर हर स्टूडेंट आज की डेट में एसओपी के लिए बोलता है कंसल्टेंट लिख दे।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक है।
सी कंसल्टेंट के पास बहुत सारी फाइलें होती हैं, बहुत सारी फाइलें होती हैं।
हम्म हम्म।
सो एक वर्ड होता है प्लेगरिज्म। सो प्लेगरिज्म आना मतलब निश्चित है, वो आएगा ही आएगा एसओपी में, बिकॉज कंसल्टेंट ने बहुत सारी एसओपीज बनानी है।
हम्म जी।
So you should try to fit in some words from your side in your SOP. Try to write your SOP on your own और read it properly what your consultant has written.
Ji.
So यही चीज़ें मैटर करेंगी वीज़ा सक्सेस रेट के लिए।
जी, एंड आई थिंक विद दो Lakh में this is a quite big news and announcement है स्टूडेंट्स के लिए कि जो कम बजट में अपना सपना अभी पूरा कर सकते हैं।
बिल्कुल टू Lakh रुपीस, जैसे कि मैंने बोला कि इंडिया में भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं जो चार चार पाँच पाँच लाख रुपया साल की फीस लेते हैं, and we are talking about two lakh rupees fees in Canada.
जी। हम्म। हाँ। Canada ji, exactly.
So दो Lakh रुपए फीस है साल की, ना कि सेमेस्टर की, जिसमें आप कनाडा पढ़ने जा सकते हैं।
ठीक है, ठीक है। जी, so this opportunity only for grade twelfth students.
next, बिल्कुल ट्वेल्थ स्टूडेंट्स भी जा सकते हैं और जो स्टूडेंट्स ने बीकॉम बीबीए किया है वो भी जा सकते हैं, because they can also do business management diploma, they can also do accounting diploma, they can also do hospitality management diploma.
हम्म। ठीक है, ठीक है। जी जी। okay. hmm hmm. right.
BCom, BBA और बीए वाले स्टूडेंट्स भी जा सकते हैं। सो ट्वेल्थ और ग्रेजुएट स्टूडेंट्स भी ये अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं। सो बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे से डिस्कस करते थे कि sir what is the opportunity for low budget. I think इससे ज़्यादा लो बजट में कोई कॉलेज नहीं मिलने वाला, चाहे ये प्राइवेट कॉलेज है, बट क्रेडिट ट्रांसफ़र मिल रहा है आपको यूनिवर्सिटी में और हंड्रेड परसेंट क्रेडिट ट्रांसफ़र मिल रहा है यूनिवर्सिटी में।
हम्म। <laughs> हम्म।
मैं एक बात और शेयर करना चाहूँगा आपको कि टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट और university of Canada West, they are sister company.
जी।
So university of Canada West और टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट एक ही ग्रुप के कॉलेजेस हैं।
hmm.
सो, अगर आप टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में पढ़ते हैं और अगर आप क्रेडिट ट्रांसफ़र लेते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ कनाडा वेस्ट में, मतलब हंड्रेड परसेंट क्रेडिट ट्रांसफ़र मिलता है।
हम्म। हम्म हम्म।
यॉर्कविल यूनिवर्सिटी पेरेंट कंपनी नहीं है, पर उनका भी एग्रीमेंट साइंड है टोरंटो स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के साथ।
जी जी।
But to be more sure, अगर मेरी बात करें तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं नजर आती। Toronto school of management is a college of University of Canada West.
Hmm.
सो, आप इन दोनों में एडमिशन ले सकते हैं और आप अगर Toronto Toronto school of management में पढ़ते हैं, पैसे सेव करते हैं, तो आप बेशक यूनिवर्सिटी ऑफ कनाडा वेस्ट में ट्रांसफ़र लेके पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट ले सकते हैं।
जी। जी, तो यहाँ पर Landmark Immigration के नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर जल्दी से नोट डाउन कीजिए, आज ही इनसे बात कर सकते हैं। एंड I am sure कि जो भी हमारे दर्शक, जो भी हमारे विद्यार्थी अपना विदेश जाने का सपना देख रहे हैं, तो अभी 2 लाख में आपका वो विदेश जाने का जो सपना है उस, उसे पूरा करने में मदद कर रही हैं Landmark Immigration. YouTube channel Landmark Immigration का सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही Landmark Immigration का फेसबुक पेज लाइक ज़रूर कर सकते हैं। और साथ ही आज के हमारे इस प्रोग्राम में हम उन विद्यार्थियों के साथ, उन स्टूडेंट्स के साथ भी उनका एक्सपीरियंस जो है वो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे, तो आप बने रहिए हमारे इस खास कार्यक्रम के साथ। तो Landmark Immigration से हमारे साथ आज के study visa expert mister Jasmeet Bhatia. अ, जसमीत सर, बाकी के जो कॉलेजेस हैं उनकी क्या अपडेशन है, उनका क्या कहना है कि कब तक वो लोग जो है प्रॉपरली, अ, ओपनली काम करना शुरू करेंगे?
सो, मैंने लास्ट एपिसोड में भी डिस्कस किया था कि ओंटारियो गवर्नमेंट से भी न्यूज़ आई है कि there will be some in person classes, मतलब कि जिन कोर्सेज को लैब्स की रिक्वायरमेंट है they will be run from the lab.
जी।
So student will follow a hybrid model of teaching, मतलब जहाँ पे लेबोरेटरी की यूज़ होगा तो स्टूडेंट को कॉलेज बुलाया जाएगा और जो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स होंगे वो ऑनलाइन पढ़ाए जा सकते हैं। And there is a news that in classes might start from first week of August in Ontario province also. And British Columbia में तो पूरा श्योर हो चुका है कि कॉलेजेस फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में खुलने वाले हैं। So this is a big news for all the students who looking forward to studying in Canada.
hmm.
और अगर आप कोरोना वायरस की कर्व को देखें, सो दो कंट्री हैं जो मैं इस टाइम पे, दो क्यों चार कंट्री हैं जो इस टाइम पे बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं और कोविड नाइन्टीन के केसेस बिल्कुल कम होते जा रहे हैं, फ्लैटन होती जा रही है कर्व। सो मैं बात करूंगा न्यूजीलैंड की।
हम्म। जी।
सो न्यूजीलैंड में बहुत कम केसेस हैं, बल्कि डिमिनिश हो चुके थे केसेस। सो जो केसेस आ भी रहे थे वो भी सिर्फ जो बाहर से ट्रैवल करके आ रहा है उससे कोरोना वायरस का केसेस है।
हम्म, नहीं। वेरी, हम्म, हम्म।
So New Zealand there is no corona virus case upcoming in the country and country ने कॉलेजेस खोलने के लिए बोल दिया है and colleges might open up by the end of this month also.
Great.
Australia is also on की कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत ही कम रह गए हैं, एक्टिव केसेस, और जितने थे वो ठीक हो चुके हैं।
जी।
So Australia might also come up with some options for only students, not for anybody else.
ji, ji. ठीक है।
फिर हम बात करते हैं जो आज की डेट में जहां बच्चा सबसे ज़्यादा जाता है, वो कंट्री है कनाडा।
हम्म।
कनाडा में अगर आप देखें तो 90,000 के करीब कोरोना वायरस के केसेस थे और उसमें से 70,000 के करीब रिकवर हो चुके हैं।
70,000। और जो डेली केसेस आ रहे हैं उनका जो नंबर है between 300 to 350, Which is very less as compare to India.
ji.
So इसलिए Canada is opening up malls also from next month first week. So As compare to India, Canada में जो फ-, अगर आप कर्व देखें, अगर आप गूगल पे सर्च करें कि कनाडा कोविड नाइन्टीन ट्रैकर, सो आपको पता होगा कि कर्व फ्लैट हो चुकी है एंड देर आर प्रोविंसेस जहाँ पे एक भी केस नहीं आ रहा है नया।
Great.
So that is a positive news for student, but we have a negative news that India में डेली के 10 से 12 हज़ार केस हो रहे हैं। So that is negative for Indian students, that कि वो अफेक्ट कर सकता है वीएफएस खुलने पे, वो अफेक्ट कर सकता है आपके बायोमेट्रिक पे, वो अफेक्ट कर सकता है हाई कमीशन के प्रॉपरली काम करने पे।
हम्म।
सो बट जर्मनी ऑल्सो अगर हम देखते हैं तो जर्मनी में there were one lakh ninety thousand cases and one lakh seventy two thousand recovered. 90% recovery है जर्मनी में। और जर्मनी ने तो ये बोल दिया था कि फिफ्टींथ जून से वो बॉर्डर खोल देंगे, but due to some issues वो बॉर्डर्स नहीं खुल पाए बिकॉज वर्ल्ड ओवर में केसेस कम नहीं हो रहे हैं। सो जर्मनी में भी क्लासेस ऑफलाइन होनी शुरू हो जाएंगी।
जी।
So Germany is also very good option for students to study. So अगर आप ये चीज़ ट्रैक करें तो cases have gone very low on the other side of the countries like Canada, Australia, New Zealand, Germany, very low cases. क्यों नहीं वीएफएस खुल रहा? उसके पीछे रीज़न है कि इंडिया के जो केसेस हैं वो कर्व बढ़ती जा रही है, वो फ्लैट नहीं हो रही। सो वीएफएस तभी खुल पाएगा जब वो कर्व फ्लैट होगी। सो स्टूडेंट्स जो बाहर पढ़ने जाना चाहते हैं, सो आज की डेट में सारी कंट्रीज़ ने अनाउंस कर दिया है, Germany, UK, Australia, New Zealand, Canada, कि अगर आप ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, चाहे आप अपने कंट्री में रह के करते हैं, आपको पूरा बेनिफिट दिया जाएगा।
जी। जी।
So why not choose that option.
जी, जी। hmm.
हमने बाहर पढ़ने जाना है, हमने सोच लिया है बाहर पढ़ने की, तो why not study online for one semester and you can continue your studies after you complete your one semester by remaining in India.
हम्म। hmm.
So मेरी सारे स्टूडेंट्स को यही एडवाइस रहेगी कि अगर आप बाहर पढ़ने जाना चाहते हैं, so please choose your country first कि आप कौन से कंट्री में जाना चाहते हैं।
जी।
मेक अ बजट कि कितना बजट आपका है, किस कंट्री के लिए आप एलिजिबल हैं, फिर आप क्या किस कितना स्पेंड कर, सबसे इंपॉर्टेंट रहता है budget.
हम्म।
So make a budget, make get your eligibility done, then choose a consultant who can guide you properly and send you abroad.
ठीक है। hmm. hmm. hmm.
So that is what it is needed for you to go abroad. So if you're looking forward for any genuine consultant, I can assure you that Landmark Immigration is into this field from 13 years.
With 15,000 successful clients, and we have offices across India.
Great.
You can, if you want to get your file or profile assessed, kindly send me your documents at email info at landmarkimmigration.com. I will personally assess your documents, get back to you with possible options, जो best options आपके लिए होंगी, that will I will guide you those only.
जी, जी। जी, तो आज हमारा साथ दिया Landmark Immigration से managing director and study visa expert mister Jasmeet Bhatia ji ने। सर बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका।
Thank you so much.
तो फिलहाल इनके नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर जल्दी से नोट डाउन कीजिए और एक बार फिर से आप प्रॉपर इंफॉर्मेशन के साथ अगर अपना कनाडा study visa का सपना पूरा करना चाहते हैं तो इनसे राब्ता ज़रूर कायम कर सकते हैं। Landmark Immigration का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही हमारा फेसबुक पेज Landmark Immigration, आप वहां पर भी अपने सवाल जो हैं अपने नंबर समेत ज़रूर छोड़ा कीजिए ताकि आपके जो सवाल है वो हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। तो फिलहाल मुझे भी दीजिए इजाज़त, अगली बार फिर मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखिए और साथ ही हमारे अभी वो सभी लकी स्टूडेंट्स जिन्होंने अप्लाई किया Landmark Immigration से सक्सेसफुली study visa के लिए और उनके वीज़ाज भी आए, तो क्या कहना है Landmark Immigration की सर्विसेज को लेकर, आइए देखते हैं।
My name is Harshpreet Singh. I belong to village Kot Sukhia, which in district Faridkot. I have just completed my senior secondary in medical stream and uh, I have got 73% marks in medical stream and in IELTS I got 6 each, not less than 5.5 in one module. After biometric I come uh, come to Landmark and uh, after that uh, I got my visa in within 7 days after biometric. I am very thankful to Landmark Immigration because they always help me in each and every module and they easily got me visa on time. Thanks.
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਲੱਸ 2 ਆਪਣੀ ਅ, 2016 'ਚ ਕਰੀ ਸੀ, ਨਾਲੇ ਮੇਰੇ ਅ, 88% ਸੀ। ਮੇਰਾ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਆਈਐਲਟਸ 'ਚ 7.5 ਬੈਂਡ, ਨਾਟ ਲੈਸ ਦੈਨ 6.5। ਅੱਜ ਮੇਰਾ UCW ਵੈਂਕੂਵਰ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਆਇਆ ਹੈ। I'm, uh, really, I really appreciate your work. Thank you so much.
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਪੂਰਥਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੀਕਾਮ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਸ ਕੀਤੀ। ਮੇਰੇ ਬੀਕਾਮ ਵਿੱਚ 65% ਮਾਰਕਸ ਸੀਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਈਲੈਟਸ ਕੀਤੀ। ਆਈਲੈਟਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ 6 ਬੈਂਡ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮੋਡਿਊਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 5.5 ਬੈਂਡ ਸੀਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ Landmark Immigration ਨੂੰ ਕੰਸਲਟ ਕੀਤਾ ਜਲੰਧਰ ਵਿੱਚ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਵਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਨਾਇਰਾ ਕਾਲਜ ਦਾ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਨਾਇਰਾ ਕਾਲਜ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ।
Hello, I am Harpreet Kaur. I am from district Ludhiana. I got my visa of St. Clair. My last qualification was in 2017. I did my graduation in 2017 with 80% marks. After that, I do IELTS. My overall band score is 6, a 5.5 in one module. Or I got my visa with, uh, within 15 days after medical clearance. I am very happy.
ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ immigration ਸਲਾਹਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਐਕਸਪਰਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨੰਬਰ ਹੈ 9914400369। ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, 99144 00369।